और इस कहानी की शुरुआत होती है एक बिल्डिंग से, जिस बिल्डिंग में आग लगी हुई होती है और कुछ सिविलियंस उसके अंदर फंसे हुए रहते हैं। और तभी वहां पे हीट ब्लास्ट आके बिल्डिंग में लगे हुए आग को एब्जॉर्ब करके वहां पे मौजूद सिविलियंस की जान को बचा लेता है। वहां पे मौजूद भीड़ को देख के हीट ब्लास्ट कहता है,
मुझे पता है, मुझे पता है कि तुम सब मुझे thank you बोलना चाहते हो, पर कोई बात नहीं, ये बहुत ही आसान था।
और तभी वहां एक बच्चे के हाथों में सूमो स्लैमर का कार्ड देख के हीट ब्लास्ट बहक जाता है। वो उस बच्चे से पूछने लगता है कि आखिर में तुम्हें ये सारे सूमो स्लैमर गोल्डन कार्ड मिले कहां से? वो बच्चा जवाब देता है,
ये सारे सूमो स्लैमर कार्ड्स को मैंने सूमो मिनियंस की पैकेट में पाया था।
तभी उसी दौरान वहां पे टीम टेनिसन आ जाते हैं। ग्वेन हीट ब्लास्ट से कहती है, ये बिल्डिंग में लगी आग तो बस हमारा ध्यान भटकाने के लिए थी, असल चोरी तो एक डायमंड शॉप में हो रही है और हमें वहां पे जाना पड़ेगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि टीम टेनिसन उन चोरों का पीछा कर रहे होते हैं। हीट ब्लास्ट भी रस बकेट के अंदर में मौजूद होता है और उसके हीट की वजह से वैन की सीटें जल रही थीं। ये देख के ग्रैंडपा मैक्स पछतावा कर रहे होते हैं और सोचते हैं कि काश मैंने फायर प्रूफ सीट्स को लगवा लिया होता। ग्वेन हीट ब्लास्ट के ऊपर में कार्बन डाइऑक्साइड छिड़कते हुए कहती है कि उस वॉच में पूरे दस एलियन मौजूद हैं और तुम्हें बस ये आग उगलने वाला ही पसंद आया। जिसके बाद हीट ब्लास्ट अपने फायर कैनन से उन चोरों की गाड़ी पे अटैक करता है और उनकी गाड़ी डैमेज होके रुक जाती है। उन चोरों को रोकने के बाद में हीट ब्लास्ट उन्हें प्रवचन देने लगता है और इसी दौरान ऑमनिट्रिक्स के बीप बच जाने की वजह से बेन अपने डिफॉल्ट रूप में आ जाता है, पर चोर वहां से भाग पाते उससे पहले पुलिस आ जाती है और उन्हें पकड़ के लेके जाने लगती है। बेन उन सबको देख के कहता है कि मुझे पता है आप मुझे thank you कहना चाहते हैं, पर सच में उसकी कोई भी जरूरत नहीं है। वो पुलिस वाले बेन को समझाते हैं,
देखो बच्चे, ये कोई खेलने की जगह नहीं है, यहाँ से जल्दी जाओ।
ऑफिसर की ये बात सुन के बेन गुस्सा हो जाता है और कहता है कि ये तो गलत बात है, इन्हें मैंने पकड़ा है। जिसके बाद कहानी आगे बढ़ती है। हम किसी अनजान शख्स को डॉक्टर एनिमो का नाम पुकारते हुए सुनते हैं और वो इंसान डॉक्टर एनिमो के घर के अंदर चला जाता है, जिस घर के अंदर में तमाम प्रकार के जानवर और कीड़े मौजूद थे। और तभी वो इंसान डॉक्टर एनिमो को देख के डर जाता है, जहां पे हमें पता चलता है कि वो व्यक्ति डॉक्टर एनिमो का लैंडलॉर्ड यानी कि मकान मालिक होता है। वो डॉक्टर एनिमो से पिछले छह महीने का किराया मांगता है और डॉक्टर एनिमो जवाब देता है,
मेरे सारे पैसे एक्सपेरिमेंट में खत्म हो जाते हैं और अभी मैं रिसर्च कर रहा हूं, तो फुटो यहां से।
ये बात सुन के मकान मालिक गुस्सा हो जाता है और कहता है,
देखो मैं बहुत प्यार से कह रहा हूँ, या तो मेरे पैसे मुझे दो या तो अगले मिनट तुम और तुम्हारे जानवर रोड पर दिखेंगे।
डॉक्टर एनिमो लैंडलॉर्ड की ये बात सुन के कहता है,
डायलॉग का अंदाज तो बहुत अच्छा है तुम्हारा, लगता है तुम्हें अनोखी चीजों का बहुत शौक है।
और इतना ही कहने के बाद में डॉक्टर एनिमो एक मेढक के ऊपर में अपने ट्रांस मॉड्यूलेटर से एक रे को निकालता है, जिस वजह से वो फ्रॉग म्यूटेंट होके जाइंट बन जाता है। जिसके बाद में वो फ्रॉग उस लैंडलॉर्ड को अपने मुंह में भर लेता है। ये देख के डॉक्टर एनिमो हंसने लगता है और कहता है,
मुझे तुम्हारी कोई भी आवाज नहीं आ रही है, हो सकता है कि तुम मेढक के गले में फंस चुके हो।
जिसके बाद में वो मेढक लॉर्ड को उगल देता है, जिसके बाद डॉक्टर एनिमो कहता है अब मुझे हर एक वो चीज मिल जाएगी जिसकी मुझे जरूरत थी, पर उसके लिए मुझे कुछ कंपोनेंट्स की जरूरत है। और उसी दौरान वहां पे मौजूद टीवी पे ऐड आने लगता है कि दुनिया भर की हर एक चीज हमारे मार्ट में आपको अवेलेबल मिलेगी। डॉक्टर एनिमो अपने ईविल हंसी को रोक के कहता है,
वाह क्या बात है, मुझे इसी की ही तो जरूरत थी।
जिसके बाद कहानी आगे बढ़ती है। हम देखते हैं कि एम मार्ट के अंदर टीम टेनिसन भी मौजूद हैं। बेन पूरी तरीके से सुमो स्लैमर के गोल्डन कार्ड्स पाने के पीछे पड़ा हुआ था। वहीं दूसरी side grandpa Max and Gwen अपनी शॉपिंग कर रहे थे। तभी ग्वेन को बेन के ट्रांसफॉर्मेशन की आवाज सुनाई देती है। वो उस आवाज को फॉलो करती है और देखती है कि वहां पे मौजूद सारे डिब्बे बिखरे हुए हैं। जिसके बाद ग्वेन देखती है कि बेन ग्रे मैटर में ट्रांसफॉर्म होके सुमो स्लैमर के गोल्डन कार्ड को ढूंढ रहा होता है। ये देखकर ग्वेन काफी गुस्सा होती है और कहती है कि तुम्हें अपने पावर्स का यूज दूसरों के लिए करना चाहिए, ना कि अपने फुद्दू कामों के लिए। और इसी दौरान वहां पे स्टोर मैनेजर भी आ जाता है। उन सारे डब्बों को देख के वो बहुत गुस्सा करता है और कहता है,
ये काम जिसने भी किया होगा पर इसका पैसा आपको ही भरना पड़ेगा।
ग्रैंडपा मैक्स बेन की इस हरकत से गुस्सा करते हैं और उसे समझाते हैं कि अब ये तुम्हारा ज्यादा हो रहा है। जिसके बाद ग्रैंडपा मैक्स और ग्वेन डिनर के लिए कुछ ढूंढने जाते हैं। वहीं पे दूसरी साइड बेन वापस से उस गोल्डन कार्ड को ढूंढने के लिए लग जाता है। बेन उन गोल्डन कार्ड्स को देखकर कहता है कि एक दिन तुम सब मेरे हो जाओगे। बेन के इतना ही कहने के बाद में उस मॉल के अंदर में भूकंप सा महसूस होता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर एनिमो अपने म्यूटेंट जायंट फ्रॉग के साथ तहस नहस करते उस मॉल के अंदर में घुस जाता है और अपनी जरूरतों के सामान को चोरी करने लगता है। बेन ये देख के डॉक्टर एनिमो से कहता है कि आखिर में तुम ये कर क्या रहे हो। तभी वो म्यूटेंट फ्रॉग बेन के ऊपर में अटैक करता है, जिसकी वजह से बेन के ऊपर में काफी सारे डिब्बे गिर जाते हैं। और वहां पे डॉक्टर एनिमो आके कहता है,
बच्चे ज्यादा हीरो बनने की कोशिश मत करो,
चुपचाप यहाँ से निकलो। और तभी वहां पे मॉल की सिक्योरिटी आ जाती है। वो लोग डॉक्टर एनिमो को उस जायंट फ्रॉग से उतरने के लिए कहते हैं, पर वो फ्रॉग एंड डॉक्टर एनिमो छलांग मारते हुए वहां से निकल लेते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर एनिमो अपने जायंट फ्रॉग के साथ में पेट हाउस में घुस चुका है, जहां पे ग्रैंडपा मैक्स एंड ग्वेन भी मौजूद होते हैं। जिसके बाद में डॉक्टर एनिमो अपने ट्रांस मॉड्यूलेटर रे की हेल्प से वो अपनी एक एनिमल्स की आर्मी बना लेता है। बेन भी डॉक्टर एनिमो का पीछा करते उस पेट हाउस में आ जाता है और डॉक्टर एनिमो खुद से चिल्ला चिल्ला के बोलता है,
अब मुझे वो सब मिलेगा जो मुझे चाहिए था। मैं आज रात एक नए इतिहास को लिखने जा रहा हूँ।
जिसके बाद में डॉक्टर एनिमो का mutant giant rat team Tennyson के ऊपर अटैक करने के लिए दौड़ता है। वो उससे दूर भागते हैं। बेन एलियन में ट्रांसफॉर्म होने की कोशिश तो करता है, पर ओमनिट्रिक्स अभी भी डिस्चार्ज थी। और तभी बेन को वहां पे एक इलेक्ट्रिक बाइसिकल दिखती है, जिसके बाद में बेन अपने अच्छे स्किल्स की वजह से उस रैट को हरा देता है। ये देख के डॉक्टर एनिमो बहुत गुस्सा करता है और कहता है कि तुम छोटे बच्चे मुझे रोक नहीं सकते, आज रात मैं Washington BC को बदल के कर दूंगा Washington BC. और इतना ही कहने के बाद में डॉक्टर एनिमो अपने चिड़िया के ऊपर बैठ के वहां से निकल जाता है और उस चिड़िया के पीछे फ्रॉग भी निकल जाता है। जिसके बाद वहां पे स्टोर मैनेजर आता है। वो टीम टेनिसन से कहता है कि आपने हमारे स्टोर को बचाया, इसके बदले में आप चाहे जो चाहे यहाँ से ले जा सकते हैं।
जिस
शॉप ओनर के इतना ही कहने के बाद में बेन उनसे गोल्डन सुमो स्लैमर कार्ड मांगने जा रहा था, पर ग्रैंडपा मैक्स बेन को एक साइड ले जाते हैं और कहते हैं कि हमारे पास इन सब के लिए टाइम नहीं है, हमें उस डॉक्टर एनिमो को रोकना होगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि टीम टेनिसन डॉक्टर एनिमो का पीछा कर रहे थे। तभी ग्रैंडपा मैक्स बेन को उदास देख के पूछते हैं कि आखिर में तुम्हारा मुंह लटका हुआ क्यों है। बेन अपनी नाराजगी ग्रैंडपा मैक्स को जताता है कि इतना कुछ करने के बाद भी उसे वो सुमो स्लैमर कार्ड नहीं मिला। ग्रैंडपा मैक्स बेन को जवाब देते हैं,
बेटा मैं तुम्हारी फीलिंग्स को समझ सकता हूँ, पर हीरो होना अपने आप में ही एक इनाम होता है।
और इन्हीं बातों के दौरान में ग्वेन डॉक्टर एनिमो के बारे में सारी जन्म कुंडली निकाल लेती है, जहां हमें पता चलता है कि डॉक्टर एनिमो एक जाना माना साइंटिस्ट था, परंतु जानवरों के डीएनए पे अजीब एक्सपेरिमेंट करने के कारण उन्हें निकाल दिया जाता है। और तभी डॉक्टर एनिमो अपने पंछी के साथ वहां से गायब हो जाता है। पर बेन को अब ये अंदाजा लग चुका था कि डॉक्टर एनिमो कहां जाने वाला है। जिसके बाद टीम टेनिसन Washington BC के एक हिस्टोरिकल म्यूजियम में पहुंच जाते हैं, जहां पर बेन को डॉक्टर एनिमो के परिंदे का पर मिलता है और उस क्लू के कारण वो म्यूजियम के अंदर में जाने लगते हैं। म्यूजियम के कुछ अंदर जाते ही उन्हें डॉक्टर एनिमो मिल जाता है। डॉक्टर एनिमो टीम टेनिसन को देख के बहुत ही ज्यादा गुस्सा होता है और कहता है,
तुम सब बहुत ही ज्यादा जिद्दी हो और मुझे जिद्दी लोग पसंद नहीं।
बेन जवाब देता है कि अब हमें तुम्हारे बारे में हर एक चीज पता है। जिसके बाद में डॉक्टर एनिमो टीम टेनिसन को अपने प्लान के बारे में बताने लगता है कि वो कैसे अपने ट्रांस मॉड्यूलेटर की हेल्प से उन सभी प्राणियों को जिंदा करेगा जो कि लंबे समय से मरे हुए हैं। और इतना ही कहने के बाद में अपने डिवाइस की हेल्प से डॉक्टर एनिमो स्टोन एज के एलिफेंट को जिंदा कर देता है। जिसके बाद में बेन फोर आर्म्स में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और टीम टेनिसन डॉक्टर एनिमो का पीछा करने लगते हैं। डॉक्टर एनिमो का पीछा करते ही ग्वेन का सामना उसके जायंट बर्ड से होता है, जहां पे ग्वेन म्यूजियम में पड़े हुए हथियारों का यूज करके उस बर्ड के ऊपर में अटैक कर देती है। वो बर्ड ग्वेन से पिट के तो भाग जाती है और जैसे ही टीम टेनिसन डॉक्टर एनिमो के करीब जाते हैं, डॉक्टर एनिमो एक बार वापस से अपने ट्रांस मॉड्यूलेटर की हेल्प से स्टोन एज के पहले के भी डायनासोर को जिंदा कर देता है। वहीं दूसरी साइड फोर आर्म्स और उस जायंट एलिफेंट की बहुत बम्पर लड़ाई हो रही थी, जहां पे फोर आर्म्स बुरी तरीके से पीटा जाता है, जिस वजह से फोर आर्म्स बहुत गुस्सा हो जाता है और उस हाथी को बहुत बुरी तरीके से तोड़ता है। और वहीं दूसरी side doctor Animo team Tennyson से कहता है कि मैं यहाँ जरूर रुकता, पर मुझे वो अवार्ड लेने जाना है जो कि मुझे बहुत पहले मिल जाना चाहिए था। और इतना ही कहने के बाद में वो वहां से निकल लेता है और तभी डॉक्टर एनिमो की चिड़िया भी ग्वेन को उठा के वहां से लेके चली जाती है। तभी फोर आर्म्स भी उस चिड़िया का पीछा करने लगता है, परंतु फोर आर्म्स उस चिड़िया से ग्वेन की जान को बचा पाता, ऑमनीट्रिक्स का बीप बजने लगता है, फोर आर्म्स नीचे गिर जाता है और बेन अपने डिफॉल्ट रूप में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। लेकिन तभी वहां पे ग्रैंडपा मैक्स आ जाते हैं और एक बार वापस से ग्वेन का पीछा करने लगते हैं। हम देखते हैं कि वो जायंट बर्ड ग्वेन को एक ऊंची इमारत पे छोड़ के चली जाती है और तभी वहां पे टीम टेनिसन भी पहुंच जाते हैं, जिसके बाद में बेन स्टिंग फ्लाई एलियन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और ग्वेन की जान को बचा लेता है। और तभी वो जायंट बर्ड स्टिंग फ्लाई के ऊपर में अटैक करना स्टार्ट कर देती है, परंतु ग्रैंडपा मैक्स के साथ मिलकर स्टिंग फ्लाई ग्वेन की जान को भी बचा लेता है और उस जायंट बर्ड को भी हरा देता है। और उस जायंट बर्ड को हराने के बाद में स्टिंग फ्लाई डॉक्टर एनिमो को रोकने के लिए निकल जाता है। हम देखते हैं कि डॉक्टर एनिमो साइंटिस्ट के कम्युनिटी को बुरी तरीके से डोमिनेट कर रहा था और अपने अवार्ड को लेके वहां से जाने लगता है, लेकिन तभी वहां पे स्टिंग फ्लाई आ जाता है। वो डॉक्टर एनिमो और जायंट डायनासोर को रोकने की कोशिश करता है। उसी फाइट के दौरान पे स्टिंग फ्लाई को सुमो स्लैमर गोल्डन कार्ड दिख जाता है, पर वो उस कार्ड को उठा पाए उससे पहले किसी की जान खतरे में थी और वो कार्ड को छोड़ के उस इंसान की जान को बचाने निकल पड़ता है। स्टिंग फ्लाई उस साइंटिस्ट की जान को बचा लेता है, जिसे देखने के बाद में डॉक्टर एनिमो बहुत गुस्सा होता है और उसके ऊपर अपने डीमॉड्यूलेटर से अटैक करने लगता है। स्टिंग फ्लाई को अब ये पता चल चुका था कि डॉक्टर एनिमो को रोकना कैसे है और तभी स्टिंग फ्लाई डॉक्टर एनिमो से ट्रांस मॉड्यूलेटर को छीन लेता है और उसे तबाह कर देता है। और ट्रांस मॉड्यूलेटर के टूटते ही सारे जाइनिमल्स अपने अपने फॉर्म में वापस आ जाते हैं और डॉक्टर एनिमो बुरी तरीके से हार जाता है। जिसके बाद कहानी आगे बढ़ती है और हम देखते हैं कि अब डॉक्टर एनिमो को पुलिस पकड़ के ले जा रही होती है और इस कलाकांडी को रोकने के बाद में टीम टेनिसन अपने सफर में आगे निकल जाते हैं और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है।